श्री गणेशाय नमः। जय हो सरस्वती माँ की, जय हो गुरु महाराज की। गुरुवर की सेवा सदा सदा भक्ति भाव से करना। गुरुवर की सेवा सदा सदा भक्ति भाव से करना। गुरुवर जैसे भी क्यों ना हो, गुरुवर जैसे भी क्यों ना हो, सदा आदर भाव ही तुम रखना। गुरुवर की सेवा सदा सदा भक्ति भाव से करना। गुरुवर की सेवा सदा श्रद्धा भक्ति भाव से करना। गुरुवर क्रोधी भी हो तो, गुरुवर क्रोधी भी हो तो नरसिंह समझ उन्हें पूजना। गुरुवर की सेवा सदा श्रद्धा भक्ति भाव से करना। गुरुवर क्रोधी भी हो तो, गुरुवर क्रोधी भी हो तो परशुराम समझ उन्हें पूजना। गुरुवर की सेवा सदा सदा भक्ति भाव से करना। गुरुवर की सेवा सदा सदा भक्ति भाव से करना। गुरुवर जैसे भी क्यों ना हो, गुरुवर जैसे भी क्यों ना हो, सदा आदर भाव ही तुम रखना। गुरुवर की सेवा सदा सदा भक्ति भाव से करना। गुरुवर कामी भी हो तो, गुरुवर कामी भी हो तो कृष्ण समझ उन्हें पूजना। गुरुवर की सेवा सदा सदा भक्ति भाव से करना। गुरुवर की सेवा सदा सदा भक्ति भाव से करना। गुरुवर जैसे भी क्यों ना हो, गुरुवर जैसे भी क्यों ना हो, सदा आदर भाव ही तुम रखना। गुरुवर की सेवा सदा सदा भक्ति भाव से करना।
गुरुवर कपटी भी हो तो, गुरुवर कपटी भी हो तो, वामन समझ उन्हें पूजना। गुरुवर की सेवा सदा श्रद्धा भक्ति भाव से करना। गुरुवर की सेवा सदा श्रद्धा भक्ति भाव से करना। गुरुवर सुंदर भी हो तो, गुरुवर विनम्र भी हो तो, राम समझ उन्हें पूजना। गुरुवर की सेवा सदा श्रद्धा भक्ति भाव से करना। गुरुवर की सेवा सदा श्रद्धा भक्ति भाव से करना। गुरुवर जैसे भी क्यों ना हो, गुरुवर जैसे भी क्यों ना हो, सदा आदर भाव ही तुम रखना। गुरुवर की सेवा सदा श्रद्धा भक्ति भाव से करना। गुरुवर की सेवा सदा श्रद्धा भक्ति भाव से करना। गुरुवर बालक भी हो तो, गुरुवर बालक भी हो तो, सनकादि समझ उन्हें पूजना। गुरुवर की सेवा सदा श्रद्धा भक्ति भाव से करना। गुरुवर की सेवा सदा श्रद्धा भक्ति भाव से करना। गु-, गुरुवर में ईश्वर बुद्धि रख, गुरुवर में ईश्वर बुद्धि रख, भागवत धर्म का तुम पालन करना। गुरुवर की सेवा सदा श्रद्धा भक्ति भाव से करना। जय हो गुरु महाराज की।